Nikki tamboli aukat me reh कल ट्रेंड हुआ था और इस ट्रेंड के बाद जो है अब Nikki Tamboli का रिएक्शन आ गया है इस ट्रेंड के ऊपर। क्या है पूरी खबर, चलिए बताते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. V J Andy के साथ जो Nikki Tamboli का इंटरव्यू हुआ है उसके दौरान Nikki Tamboli ने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हुए बिग बॉस के घर से रिलेटेड कहा था कि राहुल वैद्य के साथ उनका एक रिलेशनशिप जो था घर के अंदर, वो कहीं ना कहीं उनसे इमोशनली अटैच थी, लेकिन राहुल वैद्य ने कई मौक़ों पर उनको हर्ट किया और ऐसे कई सारी चीज़ें उन्होंने राहुल को लेकर कहीं कहा कि वो एक वीक पर्सनालिटी के जो है ओनर है, because he left the house and he said कि अगर अली गौरी वापस नहीं आते तो शायद वो भी वापस नहीं आते। तो इस तरह की चीज़ें जब राहुल ने कही हैं तो उससे Nikki ने उनको कहीं ना कहीं एक वीक पर्सनालिटी की तरह परसीव किया है। अब राहुल वैद्य के गुस्साए फैंस ने Nikki tamboli aukat me reh किया कल ट्विटर पर ट्रेंड, जिस पर आ गया है Nikki Tamboli का रिएक्शन। वो ये बोलती हुई नजर आ रही हैं कि अच्छा हो बुरा हो, हेट हो लव हो, कम से कम ये लोग मुझ पर समय तो बर्बाद कर रहे हैं, कम से कम मुझे मेंशन करके अपना समय तो मेरे ऊपर डाल रहे हैं, मुझको दे रहे हैं, and that is enough for me. अब फिर बाकी जो कुछ भी है, मुझे जो बोलना है मैं तो बोलती रहूंगी। वहीं Nikki Tamboli सैवेज रिप्लाईज की ओनर हैं और उन्होंने साफ कर दिया है कि उनको इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। She is being mentioned and that is all that matters for her. चाहे अच्छे में हो, चाहे बुरे में हो, चाहे हेट में हो, चाहे लव में हो, लोग उन पर टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं Nikki Tamboli की पर्सनालिटी हम लोग ने सीजन फोर्टीन में जो देखी है, she is out there and she is what she is, उनके ऊपर कोई फिल्टर्स नहीं है। तो Nikki Tamboli ने यहाँ पर भी एक बार बता दिया है that she doesn't care what people say about her, people talk about her, that is more important for her. क्या कहना चाहेंगे Nikki Tamboli के सैवेज रिप्लाई के बारे में, जल्दी से आइए कमेंट सेक्शन में हमें बताइए और हमारे साथ जुड़े भी रहिए क्योंकि और भी कई सारी खबरें हैं लगातार आप तक पहुंचाएंगे।